तो गाइज लास्ट वीडियो में मैंने आपसे ये बताया था कि आप Photoshop के अंदर Clipping Mask को कैसे यूज़ कर सकते हैं, वो क्या चीज़ है और उसे यूज़ करके आप किस टाइप की चीज़ें बना सकते हैं। और आज इस वीडियो में हम प्रैक्टिकली उस चीज़ को करने वाले हैं। एक्चुअली हम उसे अप्लाई करके थ्री डी ग्लोब या कहे तो थ्री डी अर्थ बनाने जा रहे हैं। तो वीडियो काफ़ी यूजफुल हो सकता है आपके लिए। तो आप जल्दी से कर दीजिए इस पर एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक न्यू डॉक्यूमेंट लेता हूँ। तो अभी हमें इस पे एक सिंपल सा ग्रेडियंट एज ए बैकग्राउंड लेना है। तो इसके ऊपर की ओर मैं थोड़ा वार्म टिंट और नीचे की ओर थोड़ा कूलर टिंट देना चाहता हूँ। बाय the way इस वीडियो में आगे जाके मैं इस ग्रेडियंट में और एक डायमेंशन ऐड करने जा रहा हूँ। ओके, तो अभी मैं शेप में से एलिप्स टूल ले रहा हूँ और यहाँ पे मैंने एक सिंपल सा सर्कल बना दिया। ये एक एकदम राउंडेड सर्कल है। अगर आप इस तरीके से राउंडेड सर्कल्स बनाना चाहते हैं तो एलिप्स टूल लेके शिफ्ट होल्ड करके आप ड्रैग कर सकते हैं इसे, जिससे कि इसका प्रोपोर्शन मेंटेन रहेगा। तो मैंने इसका कलर को कर दिया व्हाइट ताकि आपको ये थोड़ा अच्छा दिखे अभी फिलहाल के लिए। और हमें इस बैकग्राउंड का कोई ज़रूरत नहीं है, इसे चलिए अभी हम डिलीट ही कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे पहले से ही एक अर्थ का जियोग्राफिक या कहे तो सैटेलाइट व्यू वाली इमेज को एक डाउनलोड करके रखा है, तो इसे सिंपली डेस्कटॉप से लेके यहाँ पे ड्रैग कर दिया मैंने। तो आपको ये वाली अर्थ लेयर को थोड़ा सा बस रिसाइज करके ये एलिप्स वाली लेयर के ऊपर रख देना है, जैसे कि यहाँ पे मैं रख रहा हूँ। फिर यहाँ पे मैं ऑल्ट या फिर मैक के लिए ऑप्शन प्रेस करके इन दोनों लेयर्स के बीच में जो सेपरेटिंग लाइन है वहाँ पे लेफ्ट क्लिक कर दिया, जिससे कि हमारा जो अर्थ वाला लेयर था वो राउंडेड सर्कल के ऊपर क्लिप हो गया, जिससे कि ये भी एक सिंपल सा टू डी अर्थ लग रहा है। अभी हमें इसमें और भी डायमेंशन ऐड करने हैं, जैसे कि इस अर्थ को पहले थ्री डी टाइप का लुक देना है, देन हमारे बैकग्राउंड को भी थोड़ा उस टाइप का लुक देना है। तो इसके लिए मैं अभी सिंपली कुछ एडजस्टमेंट लेयर्स लेने वाला हूँ। उससे पहले आपको अर्थ को भी सही तरीके से एडजस्ट कर देना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने सिंपल शेडोज ऐड करने के लिए एक नॉर्मल सा कर्व्स एडजस्टमेंट लेयर लिया और इस सीन को थोड़ा सा डार्क बना दिया। और यहाँ पे मैं अभी थोड़ा सा वाइब्रेंस भी ऐड करने जा रहा हूँ, क्योंकि शैडो के साथ अगर आप थोड़ा वाइब्रेंस या फिर सैचुरेशन ऐड कर देते हैं तो वो और भी ज़्यादा रियलिस्टिक लगने लगता है। तो अभी ये जो लेयर्स मैंने लिया है इन्हें भी क्लिप करके लिया है ताकि ये जो लेयर्स है ये अर्थ लेयर के ऊपर, ये जो एडजस्टमेंट लेयर्स है सिर्फ अर्थ लेयर के ऊपर ही नजर आए। अभी इन एडजस्टमेंट लेयर्स का जो मास्क है व्हाइट कलर में दिख रहा है आपको, आपको सिंपली उन्हें सिलेक्ट करना है, देन कंट्रोल और कमांड प्रेस करके आई प्रेस करना है, जिससे कि इनका कलर इन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि मास्क ब्लैक में फील हो जाएंगे। अभी हम इसे सिर्फ सिलेक्टेड एरियाज पे ही अप्लाई करेंगे और क्योंकि ये अर्थ लेयर के ऊपर क्लिप्ड है तो हम जिन एरियाज को भी मास्क आउट करेंगे यानी कि व्हाइट में पेंट करेंगे, ये एडजस्टमेंट लेयर सिर्फ उसी एरिया के ऊपर ही अप्लाई होंगे। अगर आप चीज़ों को समझ रहे हैं, मैं जिस तरीके से समझा रहा हूँ आपको, तो आप जरूर से इस वीडियो पे कर दीजिए एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। तो अभी मैं सिंपल तरीके से ये जो अर्थ है इसके एजेस में थोड़ा थोड़ा व्हाइट कलर लेके पेंट कर रहा हूँ इस मास्क के ऊपर, ताकि एजेस इसका डार्क हो जाए, जो कि एक शैडो टाइप का लुक देगा इसे। कहा जाए तो ये हम एक रियलिस्टिक इल्यूजन बना रहे हैं, जिससे कि देखने वाले को या फिर नॉर्मल ह्यूमन ब्रेन को ये लगेगा कि एक थ्री डी ऑब्जेक्ट है बट एक्चुअली ये एक टू इमेज है जो कि एक सर्कल लेयर के ऊपर क्लिप हुआ है, यानी कि एक राउंडेड शेप में क्रॉप्ड है, आप ये भी कह सकते हैं। अभी मैंने इसे थोड़ा और डार्क बनाने के लिए एक सिंपल सा ब्लैक कलर की सॉलिड कलर एडजस्टमेंट ले लिया और क्योंकि हम इसे पूरा इमेज पे विजिबल नहीं बनाना चाहते हैं तो मैंने इसके मास्क को इन्वर्ट कर दिया और इसका इफ़ेक्ट को सिर्फ़ अर्थ लेयर के ऊपर ही रखने के लिए मैंने इसे उस लेयर के ऊपर क्लिप कर दिया। फ़िलहाल के लिए मेरे पास कोई भी पेन टैबलेट नहीं है तो मैं माउस से ही ओपेसिटी एंड फ्लो को डिक्रीज करते हुए इस पर पेंट कर रहा हूँ। तो मैंने इसे थोड़ा और रियलिस्टिक बनाने के लिए जो ऊपर स्नो वाला एरिया है, वहाँ पे थोड़ा ग्लो टाइप का इफ़ेक्ट ऐड करना चाहता हूँ, जिसके लिए मैंने एक सिंपल सा ट्रांसपेरेंट लेयर लिया और उस पर कलर डोज आर्ट या फिर कलर डोज ब्लेंड मोड को भी आप यूज़ कर सकते हैं, उसे लेके सिंपली व्हाइट ब्रश से पेंट कर रहा हूँ। और ये लेयर भी क्लिप्ड है हमारे अर्थ लेयर के ऊपर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फाइनली हम एक थ्री लुकिंग अर्थ बना चुके हैं, बट बैकग्राउंड को भी इसके साथ मैच करने के लिए और भी कुछ चीज़ें करनी पड़ेगी। चलिए एक शैडो ले जाते हैं अर्थ के नीचे, जो कि थोड़ा और भी अच्छा लुक इसमें देने वाला है। तो एक शैडो के लिए मैंने सिंपली एक नया लेयर लिया, उस पर मैंने स्मूथ राउंड ब्रश के साथ एक बार डैप कर दिया और एक राउंडेड ब्रश स्ट्रोक आ गया जो कि एक डॉट टाइप का है। इसे मैंने सिंपली कंट्रोल और कमांड टी प्रेस करके ट्रांसफॉर्म कर दिया और इसे एक्सट्रीम एलिप्स शेप पे डालने के बाद मैंने जब इसे हाथ के नीचे ले आया, ये और भी ज़्यादा थ्री टाइप का लुक देने लगा। बट अभी तक हमारा काम कंप्लीट नहीं हुआ है, हम इस पर और भी चीज़ें करने जा रहे हैं। तो इसे और ज़्यादा रियलिस्टिक बनाने के लिए मैंने सिंपली हमारे जो बैकग्राउंड वाला ग्रेडियंट उसे एडिट करके उसके बीच में कुछ इस टाइप का कलर ऐड कर दिया थोड़ा डार्क शेड में, और इनके ब्लेंडिंग को भी थोड़ा इस टाइप से ठीक कर दिया कि ये भी एक प्लेन टाइप का लुक देने लग गया है। तो बैकग्राउंड में थोड़ा डार्क और प्लेन टाइप का लुक देने के साथ ये और एक स्टेप आगे बढ़ गया है थ्री दिखने में। तो इसके बाद अगर आप चाहो तो शैडो को थोड़ा एडजस्ट कर सकते हो, थोड़ा वाइट बना सकते हो या फिर लाइटिंग को चेंज कर सकते हो, क्योंकि लेफ़्ट साइड के थोड़ा सा ऊपर से टॉप से लाइट आ रहा है। मैंने शैडो को भी उसी तरीके से एडजस्ट किया है उसी डायरेक्शन में, और इस चीज को भी एक थ्री के अंदर कर सकते हो Photoshop में। बट मैंने आपको इसे करने का एक सिंपल तरीका बता दिया, और वो भी Clipping Mask को यूज करके, जिसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में जाना था। तो I hope कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा, और अगर आपको कुछ नई चीज इसमें से जानने को मिला या फिर वीडियो अच्छा लगा तो आप जरूर लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे यूजफुल ट्यूटोरियल्स आपके लिए लाते रहते हैं।